Hello students, today we are going to learn about the sentence for the 6th standard. आज हम 6th standard के लिए the sentence क्या होता है? वो हम देखते हैं. So students, look at on the board. We will discuss about the sentence. आप सभी को पता है, sentence का मतलब क्या होता है? ठीक है? हम हमारे जो पिछले क्लास में थे, अगी तब इसमें आया हो, लेकिन 5th, 4th, 3rd standard, यह सब में sentence तो आया ही था, आपको इवनका definition भी पता होगा. Okay, a group of words to make a complete sense is called a sentence. मतलब कि जिस words के sense निकलते हो, जिसका मीरिंग निकलता हो, उस तरह के words हम को लेकर एक sentence बनाते हैं, उसे हम कहते है sentence. Okay, और उस words के सारे words के क्या निकलने चाहिए? Sense निकलने चाहिए. तो आज हम वही discuss करेंगे for the 6th standard. आप सभी को बहुत ही ध्रान से सुनना है. So, let's restart. A group of words put together to make complete sense is called a sentence. इसमें क्या बताएग्या है? कि जो ग्रूप है, जो words की जो ग्रूप होते हैं, उसका क्या निकलना चाहिए? Sense निकलना चाहिए. तब ही हम उसे क्या कह सकते है? Sentence कह सकते है. Okay, इस sentence में भी रिटन और स्पोकर. Sentence कैसा होता है? उसे हम लिख भी सकते है और बोल भी सकते है. तो उसे हम कहते है sentence. Okay, now sentence always have a subject and a work. आप सभी को पता है कि sentence में क्या होना चाहिए? Subject. मतलब हम जिसके बारे में बोल रहे हो, वो subject होता है. और work मतलब उसके बारे में हम क्या बोल रहे है? वो होता है हमारा work. तो आपको इतना समझ में आ गया होगा कि हमारा sentence क्या होता है? Okay, तो इसे साब से इने पुड़े examples लेके हैं. So students, look at only word. ताकि आपको समझ में आ जाएगा That what is a subject and what is a verb? Subject क्या होता है और work क्या होता है? Okay, तो यह subject है. Okay, तो subject में मतलब क्या है? He, तो और work में आ जाएगा is reading. So he is reading. So subject हमारा क्या हुआ? He हुआ और work हमारा क्या हुआ? Is reading हुआ. Now the son, यह हमारा क्या हुआ? Subject. मतलब कि हम sun के बाले में कुछ word है कि वो हमारा क्या है? Subject है. The मतलब shines. So the sun shines. Okay, और एक बार कि हम अगर sentence लिखते हैं तो उसके end में हम हमीशा क्या लगाते हैं? Full stop लगाते ताकि हमें पता चलता है कि वो sentence हमारा क्या हुआ हुआ है? कम लिख हुआ है. तो बच्चों आपको यह जरूर्ण धान में रखना चाहिए. Okay? The children are playing. The children हमारा subject हुआ, are playing हमारा गौग हुआ. It is raining. It हमारा subject हुआ, is raining हमारा गौग हुआ. Now people talk. People हमारा क्या हुआ? Subject. हम लोग के, बतलब उनके बारे subject, ठीके उनके बारे में कह रहे हैं, क्या कर रहे हैं, तो क्या कर रहे हैं, बात ये कर रहे हैं, और उसके बाद हम last में क्या लगाया, full stop लगा के उस sentence को complete किया, I hope कि आपको sentence के examples, जो मैंने लिखे गए हैं, आपको समझ में आ गया होगा, कि subject क् और वाब क्या होता है, okay, now let's be talk about kinds of sentence, okay, kinds of sentence कैसे होते हैं, वो आज हम देखेंगे, यहाँ पर मैंने चार्ट लिखे हैं, चार्ट सेंतेंस लिखे हैं, एक होता है declarative sentence, दुस्ता होता है interrogative sentence, तीस्ता होता है exclamative sentence, और और होता है imperative sentence, okay, अभी आज हमें को पता होगा कि declarative sentence क्य होता है, तुकि यह हमारे पहने भी आ चुका है, interrogative sentence क्या होता है, okay, exclamative sentence क्या होता है, imperative sentence क्या होता है, लेकिन फिर भी आज भी इस चीज़ को बहुते स्टिविट करोगी, ताकि आपको यह समझ में आ जाए, okay, now here is kinds of sentence, आईज हम देखते है, declarative sentence क्या होता है, a declarative sentence made to statement, it provides information, declarative sentence का मतलब क्या होता है, जो sentence बनता हो, okay, मतलब जिसका statement होता है, और वो क्या बते हैं, हमें information देते हैं, उस तरह के sentence को हम कहते है, declarative sentence, आईए हम इनके examples भी देख लेते हैं, the weather has improved, मतलब क्या बताया गया है, कि जो weather है, वो क्या हो गया है, improve हो गया है, तो यह हमारी इतरह क्या हुआ, information हुआ, तो इसे हम कहते है, declarative sentence, जो एक हमें statement भी बताया गया है, she loves to tell jokes, the shops are closed, यह हमें क्या बताया है, inform किया गया है, बतलब कि यह information दी गई है, तो उसे उस तरह के sentence को हम कहते है, declarative sentence, now let's see, second one is, interrogative sentence, now what is interrogative sentence, and interrogative sentence, ask a question, interrogative sentence का मतलब बता है, question, okay, मतलब कि हम किसी को question कर रहे हो, okay, तो वो कैसे होते है, how old is Richard, then what is happening, okay, where are the scissors, मतलब कि starting में WH की जो words आते हैं, वो तो obviously questions के लिए आते हैं, कि अगर हमें question बनाना होता है, तो हमें इस तरह के words, use करना होता है, इसके अलावा दूसरे भी होते हैं, कि जो verb होते हैं, उन verb को हम आगे लेकर, okay, in the beginning of the sentence, okay, और in the end of the sentence, we take a question mark, हम क्या करते हैं, last में उसको question mark लगाती है, वो sentence को complete करते हैं, जिसे हम कहते हैं, interrogative sentence, I hope कि आपको ये तो sentence समझ में आ गए होंगे, with definitive sentence and interrogative sentence, now let's see the exclamatory sentence, exclamatory sentence तो बच्चों आप सभी को पता होगा, कि exclamatory sentence क्या होता है, लेकिं फिर भी हम 32 से इस चीज़ को करें है, an exclamatory sentence makes a very strong statement, called exclamation, statement कैसा होता है, strong होता है, उस sentence को हम कहते है, exclamation, it shows a strong feeling like being surprised or angry, जब आपको भी गुस्ते हो चाते हो, या भी आपको अच्छी चीज़ देख लेते हो, तो आपको बहुत ही, क्या होता है, चौक जाते हो, मतलब बहुत ही शौक हो जाते हो, कि वाव, ऐसे लगी निया, आपके मुह से कुछ भी अच्छा से एक वर्ड निकल जाता है, और ग इसे होते हैं, कि जो क्या फिली किस देखे बताते हैं, या फिर आप सर्प्राइस हो रहे हो, या फिर आप एंग्री हो रहे हो, और इस सेंटेंस में, लास्ट में क्या हाता है, एक्स्लामेशन मार काता है, जिससे हमें पता चल जाता है, कि यह कौंसा सेंटेंस है, तो एक्स इंपरेटिव सैंटेंश में क्या होता है कि कोई हमें कमार करता हो कोई हमें ओर दे रहा हो कोई हमें डारिक्षिस बता रहा हो या कोई हमसे रिक्वेस्ट कर रहा हो इस तरह के वर्ट को हम कहते हैं इंपरेटिव सैंटेंश जो इस तरह से आते हो Now let's see count in यह हमने क्या किया उसको कमा किया Tell me the truth मतलब तुम क्या बताओ जो सच है वो तुम बताओ तो यह क्या पाई करगा order हुआ बरागत ना उसे order कि तुम जो बोल रहे हुआ सच बोल रहे हुआ Please take a sick यह हमने क्या किया उसको request की तो students इस तरह के sentence को हम कहते है imperative sentence I hope कि आपको आज का यह chapter the sentence के बार हुए आप समझते होंगे और इसके kind of sentence क्या थे वो भी आपने जान लिया होगा Okay Now students, here is your homework Read the sentence carefully and write down the types of each sentence ठीक है आपको इनके types of sentence पताब यह sentence कौन सा है वो आपको बताना है Okay जैसे कि एक्सलामेटरी है तो एक्सलामेटरी का sentence आएगा imperative है तो imperative interrogative है तो interrogative और declarative हो तो declarative Okay Now write D for declarative I for interrogative E for exclamatory and I am for imperative आपको इनका shortcut में लिखना है ठीके तो यह sentence कौन सा है तो जैसे declarative है तो आप D लिखोगे interrogative है तो E लिखोगे exclamatory है I am है imperative है तो I am लिखोगे Okay तो यह आपका homework है Thank you so much for watching my video Please subscribe the channel of Lickin Master Public School